Hello friends, welcome to the channel Homeo Gardening. आज का जो टॉपिक है वो small space gardening idea number three के बारे में है। दो आइडियाज़ के बारे में मैंने प्रीवियस वीडियोस में बात करी है, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो जैसे मैंने आपको बताया कि मेरा छोटा सा एक वेजिटेबल गार्डन है, तो मैं छोटे-छोटे जो हैक्स हैं वो ट्राई करती रहती हूँ कि कम जगह में कितना हम ज़्यादा से ज़्यादा जो है वेजिटेबल्स अपने गार्डन में लगा सकें, और आप लोगों के साथ शेयर भी करती रहती हूँ। तो आज उसी आइडिया के बारे में, आइडिया नंबर थ्री के बारे में बात करेंगे। Small space gardening idea three में हम बात करेंगे companion planting के बारे में। Companion planting करके भी हम जो है कम जगह में, या जैसे एक पोट में, अगर आपका पोट के साइज़ के ऊपर डिपेंड करता है कितना बड़ा पोट है, तो उसमें कौन सी ऐसी दो तीन सब्जियां एक ही पोट में लगाएं ताकि उन सब्जियों को एक दूसरे को बेनिफिट भी करें और कम जगह में हमारी जो है ज़्यादा वेजिटेबल्स एक साथ ग्रो हो सके। तो companion planting बेसिकली क्या होता है, companion planting में जैसे हम पास-पास ऐसे दो प्लांट्स या एक ही पोट में ऐसे दो प्लांट्स ग्रो करते हैं जो एक दूसरे की हेल्प भी करते हैं और एक दूसरे के जो पेस्ट होते हैं उनको दूर रखने में भी मदद करते हैं। ये जो सामने आप देख रहे हैं ये मेरे फावा बीन्स, जिन्हें बाकला बीन्स भी बोलते हैं या विंटर बीन्स बोलते हैं, उनके प्लांट्स हैं सारे। इनमें अभी जो वाइट कलर की फ्लावरिंग हो रखी है और ये इनका सीज़न होता है बाकला बीन्स का मार्च तक। इन्हें हम विंटर्स बीन्स भी बोलते हैं क्योंकि ये जो यूरोप में जहाँ बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है वहाँ पे भी ये जो बीन्स हैं वो ग्रो हो जाती हैं, बड़ा हार्डी प्लांट रहता है। तो आज इन्हीं की एग्जांपल के थ्रू मैं आपको बताऊंगी companion planting कि मैं सर्दियों में जो अभी चल रही हैं या अभी लास्ट मंथ्स में दिसंबर जनवरी में मैंने कैसे companion planting करी थी। तो जैसे आप ये सामने पोट मेरा देख रहे हैं, इसमें आप देख रहे हैं कि जो आपको बीन्स भी बननी शुरू होगी होंगी और इसी पोट में नीचे पालक लगी हुई है। तो पालक और जो ये बीन्स हैं ये कैसे कंपेनियंस हैं एक दूसरे के। देखिए, आप लोगों को ये पता होगा कि जितनी भी तरह की बीन्स होती हैं, चाहे वो फावा बीन्स हैं, चाहे वो लोबिया बीन्स हैं, फ्रेंच बीन्स हैं या इवन जो मटर भी होते हैं, वो सारे एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को सॉइल में फिक्स करते हैं। मतलब वो जो है जितनी भी बीन्स होती हैं अलग-अलग वैरायटीज़ की या मटर होते हैं, वो सॉइल में नाइट्रोजन ऐड करते हैं। और हम लोगों को ये भी पता है कि जितनी भी हमारी लीफी वेजिटेबल्स होती हैं, चाहे वो पालक है, मेथी है, लेटस है, इन सबको ग्रो करने के लिए नाइट्रोजन ही मेन कंपोनेंट चाहिए होता है। तो इन दोनों को आप एक ही गमले में ग्रो कर सकते हैं। ये जो सामने आप मेरे पोट्स देख रहे हैं, अभी इनमें सिर्फ एक में आपको पालक लगी दिख रही होगी, बाकी मैं अपरूट कर चुकी हूँ। अभी मैंने नए सीडलिंग्स रेडी कर रही हूँ पालक के, तो फिर से इन बीन्स के साथ मैं बाकियों में भी पालक लगा दूँगी। तो ये जो सामने अभी आप मेरे पोट्स देख रहे हैं, इन सब में मैंने मेथी ग्रो करी हुई थी। तो अभी मेथी की मैंने फाइनल हार्वेस्टिंग कर ली है। तो देखिए, जब हम कोई भी लीफी वेजिटेबल किसी पॉट में ग्रो करते हैं तो वो जो है सॉइल का सारा नाइट्रोजन खींच लेती है। तो हमें अब इस सॉइल में अगर वापस से नाइट्रोजन फिक्स करना है या ऐड करना है तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, बीन्स लगा सकते हैं किसी भी वैरायटी की, या मटर लगा सकते हैं। और एक कॉमन एग्जांपल होता है, सिंपल और कॉमन एग्जांपल रहता है companion planting का, कि जिसमें एफिड्स वगैरह, स्पाइडर माइट्स वगैरह ज़्यादा अटैक करते हैं, उनमें आप साइड साइड पे स्प्रिंग अनियंस और गार्लिक बल्ब्स लगा सकते हैं। तो उससे दो बेनिफिट होंगे, एक तो आपको स्प्रिंग अनियंस और गार्लिक लीव्स मिलते रहेंगे, और गार्लिक और अनियन की जो स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है वो एफिड्स वगैरह को दूर रखने में हेल्प करती है। तो मेरे मोस्टली पोट्स में, जैसे बैंगन वगैरह में और बाकी भी सब पोट्स में, जैसे ये आप देख रहे हैं गोभी के पोट में भी साथ में मैंने स्प्रिंग अनियन लगा रखे हैं। तो मोस्टली सभी पोट्स में मैं एक एक दो दो जो बल्ब होते हैं वो अनियंस के लगा के रखती हूँ या गार्लिक के लगा के रखती हूँ। उससे क्या है कि एक ही पोट में हमें दो सब्जियाँ भी मिल जाती हैं और पेस्ट कंट्रोल में भी काफ़ी हेल्प मिलती है। तो ये वैसे तो companion planting के बहुत सारे एग्जांपल्स हैं। आप जिस रीजन में रहते हैं, जैसा वहाँ का वेदर है, जो आप सब्जियाँ ग्रो करते हैं या फ्लावर्स ग्रो कर करते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप companion planting कर सकते हैं। गूगल पे companion planting के जो चार्ट्स हैं वो इजीली अवेलेबल हैं। तो मैंने अभी आपको एक एग्ज़ाम्पल के थ्रू, लाइव एग्ज़ाम्पल के थ्रू बताया है कि मैं रिसेंटली कैसे कर रही हूँ companion planting. तो ये डिपेंड करता है कि आपका जो गार्डन है उसमें क्या-क्या इंक्लूडेड है। आप फ्लावर्स के साथ भी ज़रूरी नहीं है कि आप दो वेजिटेबल्स को ही एक साथ ग्रो कर सकते हो एज कंपेनियन प्लांट्स। आप एक सब्ज़ी को और एक फ्लावर प्लांट को भी ग्रो कर सकते हो। तो गार्लिक जैसे आप आ, मेरी तरह ऐसे भी कर सकते हैं कि सभी पोट्स में एक एक या दो दो जो पोट्स हैं वो गार्लिक लगा दीजिए या अनियन लगा दीजिए। उससे पेस्ट कंट्रोल में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है, सॉइल फंगस में भी काफ़ी हेल्प मिलती है दूर रखने में, और एफिड्स वगैरह जो हैं दूर रह, रहते हैं। तो ये एक मैंने आपको जो मोस्ट कॉमन एग्जांपल मैंने आपको बताया कि कोई भी तरह की बीन्स के साथ आप, जैसे ये टॉल ऊपर की तरफ बढ़ती हैं, फावा बीन्स या बाकला बीन्स हैं, या जो लोबिया बीन्स होती हैं, क्लाइंबिंग बीन्स होती हैं, तो उनकी जो रूट्स में आप लीफी वेजिटेबल्स ग्रो कर सकते हो। जो बीन्स हैं वो सॉइल में नाइट्रोजन ऐड करेंगी और वो नाइट्रोजन जो है हमारी पालक और मेथी यूज़ करेंगी अपनी ग्रोथ के लिए।
तो दोनों का बेनिफिट हो जाएगा और कम जगह में हमें एक साथ दो सब्जियां भी मिल जाएंगी। ऐसे ही जैसे एक और एग्जांपल है टमाटर और बेसिल का। जैसे टमाटोज़ और बेसिल को अगर आपके पास बड़ा पॉट है तो आप एक पॉट में ग्रो कर सकते हैं या फिर आप पास-पास ग्रो कर सकते हैं। तो जितने भी स्ट्रॉन्ग स्मेलिंग प्लांट्स होते हैं, कैलेंडुला है, मैरीगोल्ड है या बेसिल है, तो इनकी जो स्ट्रॉन्ग स्मेल से ये एफिड्स और स्पाइडर माइट्स हैं ये दूर रहते हैं। और एक जैसे सौंफ, सौंफ अगर हम गमलों में ग्रो करते हैं तो जो सौंफ होती है वो लेडी बग, एक आपने देखा होगा रेड कलर का लेडी बग इंसेक्ट होता है, तो जो सौंफ के प्लांट हैं वो उसको अट्रैक्ट करते हैं और जो वो लेडी बग है वो सारे एफिड्स को और स्पाइडर माइट्स को खा जाती है। तो अगर आपके गार्डन में एफिड्स और स्पाइडर माइट्स की प्रॉब्लम ज़्यादा है तो आप सौंफ भी ग्रो कर सकते हैं। लेडी बग से हमारी होम्योपैथिक में एक बहुत अच्छी मेडिसिन भी बनती है कॉक्सिनेला, उसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो डाला है, वही एफिड्स को कंट्रोल करने में यूज़ होती है। तो अगर आप होम्योपैथिक मेडिसिन अपने प्लांट में यूज़ करना चाहते हैं और आपके प्लांट्स में एफिड्स और स्पाइडर माइट्स की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है तो आप कॉक्सिनेला एक मेडिसिन है, उसके रिगार्डिंग वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाल रखा है, तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। या आप सिंपली ऑर्गेनिक मेथड ट्राई कर सकते हैं कि जैसे भी जो सौंफ के प्लांट है वो लगा सकते हैं अपने गार्डन में। तो सौंफ जो है वो लेडी बग को अट्रैक्ट करेगा और जो लेडी बग होती है वो एफिड्स और स्पाइडर माइट्स को खा जाती है। तो देखिए लीफी वेजिटेबल्स को ग्रो होने के लिए बहुत ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत नहीं होती और मैं उन्हें अलग-अलग पॉट्स में ग्रो करने की बजाय, जैसे मेरे पास छोटा सा गार्डन है और पॉट्स भी कम है, तो मेरी यही कोशिश रहती है कि कम जगह में एक साथ ज़्यादा सब्जियां हम ग्रो कर पाएँ। और अगर हम एक साथ दो प्लांट्स ग्रो कर रहे हैं तो ऐसे ग्रो करें कि वो एक दूसरे को हार्म करने की बजाय एक दूसरे को बेनिफिट करें। तो जो फलियां हैं, किसी भी तरह की जो फलियां हैं या बीन्स हैं, उन्हें आप किसी भी लीफी वेजिटेबल के साथ एक ही पॉट में ग्रो कर सकते हैं। आप लेटस के साथ, पालक के साथ ग्रो कर सकते हैं, एमरेंथस जो चौलाई होती है उसके साथ भी ग्रो कर सकते हैं। पालक, मेथी, चौलाई, लेटस, मतलब जो भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं उनको आप किसी भी तरह की बीन्स के साथ ग्रो कर सकते हैं। ऐसे ही टमाटोज़ में आप जो है टमाटोज़ और बेसिल्स को एक पॉट में ग्रो कर सकते हैं। तो गार्लिक अब जैसे बैंगन के सभी पौधों में या शिमला मिर्च के सभी पौधों में आप गार्लिक के एक एक दो दो बल्ब लगा सकते हैं, जो फंगस से भी प्रोटेक्ट करता है और एफिड्स और जो स्पाइडर माइट्स होते हैं वो स्ट्रॉन्ग स्मेल से दूर रखते हैं। बाकी आप कैलेंडुला प्लांट कर सकते हैं, सौंफ का प्लांट सर्दियों में प्लांट कर सकते हैं। जो सौंफ है उसके बारे में भी आपको मैंने बताया है। तो मैंने सिर्फ इसमें एक ही जो ये पोट है इसमें पालक का प्लांट आपको दिखाने के लिए छोड़ा था। अभी मैं इसको भी अपरूट कर दूंगी क्योंकि मेरे नई जो है पोत तैयार हो रही है पालक की। और ये जो साथ वाले सारे पोट्स आपने बीन्स के देखे हैं इनमें मैं वापस से पालक का एक एक प्लांट ग्रो कर दूंगी, क्योंकि ये जो अभी बीन्स हैं ये मार्च तक चलती हैं। हमारे यहाँ पर मार्च तक मौसम थोड़ा ठंडा ही रहता है कूलर साइड पे, तो मार्च तक तो ये बागला बीन्स चलेंगी और तब तक हमारी जो पालक है वो भी मार्च तक इजीली चल जाएगी। तो ये था companion planting के बारे में और small space gardening idea number three के बारे में सारा वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो अपने गार्डनर्स और फार्मर फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। अपने चैनल पे मैं बताती रहती हूँ कि कैसे हम होम्योपैथिक मेडिसिन्स का यूज़ करके पेस्ट से छुटकारा पा सकते हैं और अच्छी यील्ड ले सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि नए वीडियो की जो नोटिफिकेशंस हैं वो आप लोगों तक पहुंचती रहे। Thanks for watching.